Hello friends, I am Doctor Sonal, an eye surgeon. आज का टॉपिक है कि क्या हम बच्चों में चश्मे का नंबर बढ़ने से रोक सकते हैं। तो देखिए, कुछ बातें ऐसी हैं जो हमारे कंट्रोल में हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं है। जैसे जेनेटिक्स, मतलब अगर Parents को, माता पिता को या दादा दादी नाना नानी में किसी को चश्मे का नंबर है तो हायर चांसेस होते हैं कि बच्चों में भी चश्मे का नंबर हो, तो ये हमारे कंट्रोल में नहीं है। फिर एनवायरमेंटल फैक्टर्स आते हैं। एनवायरमेंटल फैक्टर्स में सबसे महत्वपूर्ण जो आज के दौर में है वो है स्क्रीन यूज। स्क्रीन यूज में सब आ गया, मतलब मोबाइल है, लैपटॉप है, टीवी है, पर इन सब में मोबाइल का स्क्रीन छोटा होता है, वो हम पास होल्ड करते हैं, तो ये ज्यादा डेंजरस होता है एज कंपेयर टू टीवी और लैपटॉप। और, और ये जो डिजिटल डिवाइसेस है इनका एक रिकमेंडेड टाइम लिमिट सेट कर दिया है पर्टिकुलर एज ग्रुप के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर बच्चा लेस देन टू इयर्स का है तो recommended time less than half hour है, मतलब फिर अगर बच्चे की उम्र दो से पांच साल है तो आ, तो उनका टाइम लिमिट है दो घंटे। फिर अगर मोर देन फाइव इयर्स है, मतलब बच्चा उम्र में पांच साल से बड़ा है, तो उनका टाइम लिमिट है तीन घंटा, मतलब उनका screen time less than three hours होना चाहिए। अब Parents पूछते हैं कि कुछ ऐसे तरीके नहीं है क्या जिससे चश्मे का नंबर बढ़ने से रोका जा सकता है? तो हाँ, डेफिनेटली है। जैसे कुछ ड्रॉप्स आते हैं जिसका नाम है एट्रोपिन। एट्रोपिन आई ड्रॉप अगर बहुत लो कॉन्सेंट्रेशन में यूज करें, मतलब zero point zero one percent concentration में अगर यूज करें डेली एक बार रात में, तो बच्चों का चश्मे का नंबर बढ़ने से रोक सकते हैं। पर ये आप आपके नजदीकी Eyedoctor की सलाह से ही यूज करें, खुद से जाके मेडिकल से ये ड्रॉप लेके यूज ना करें। वो देखेंगे कि हाँ आप ये ड्रॉप यूज कर सकते हैं, नहीं कर सकते, वो सब फाइंड आउट करके आपको प्रॉपर गाइड करेंगे। फिर सेकंड आते हैं मायोपिया कंट्रोल glasses. ये एक प्रोग्रेसिव glasses होते हैं जिसमें अलग अलग सेगमेंट्स होते हैं, उनमें अलग अलग नंबर होते हैं पर्टिकुलर डिस्टेंस के लिए। तो बेसिकली इसका यूज करने का मीनिंग ये होता है कि पीछे के पर्दे में एक बीच का हिस्सा होता है जिसे मिड पेरिफेरल retina कहते हैं। तो ये glasses यूज करने से ये जो एरिया होता है वो काफी कम स्टिमुलेट होता है, जिसके कारण नंबर बढ़ने से हम रोक सकते हैं, क्योंकि ये एरिया जब भी स्टिमुलेट होता है तब चश्मे का नंबर तेजी से बढ़ता है, इसीलिए ये glasses भी यूजफुल माने गए हैं। फिर थर्ड है सन एक्सपोजर। अगर आप आपके बच्चों को डेली दो से तीन घंटे का सन एक्सपोजर अगर मतलब बाहर जाने के लिए एनकरेज करते हैं और, और वो बाहर जाके खेलते हैं, सन एक्सपोजर होता है, तो उनका चश्मे का नंबर डेफिनेटली बढ़ने से हम रोक सकते हैं, क्योंकि सनलाइट में भी ब्लू लाइट होती है जो ग्रोइंग एज के लिए बेनिफिशियल मानी गई है। फिर फोर्थ है हेल्दी डाइट, मतलब उसमें आ गया green leafy vegetables, fruits, coloured vegetables जैसे कैरेट हो गया, कलर्ड कैप्सिकम हो गया, नट्स एंड सीड्स है, जैसे बादाम है, अखरोट है, तो ये भी आप अपने डाइट में इंक्लूड करें, क्योंकि डेवलपमेंट के लिए, मतलब आई बॉल के डेवलपमेंट में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये सब करके हम अपने चश्मे का नंबर बढ़ने से रोक सकते हैं। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि स्क्रीन टाइम कम करना। फिर है सनलाइट एक्सपोजर होना चाहिए। थर्ड है कि जंक फूड अवॉइड करना है, मतलब हेल्दी डाइट लेना है, प्रॉपर स्लीपिंग हैबिट्स रखनी है। तो ये सारी चीजें अगर हम करते हैं तो डेफिनेटली बच्चों में चश्मे का नंबर बढ़ने से रोका जा सकता है। होप करती हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको यूजफुल लगी हो और ये ऐसे ही इंफॉर्मेटिव videos के लिए आप नोटिफिकेशन बेल को भी दबा सकते हैं। Thank you for watching.